नमस्कार। आज हम पढ़ेंगे जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले आर्थिक कारकों के बारे में। पिछली बार हमने देखा था कि जनसंख्या के वितरण को कौन कौन से भौतिक कारक प्रभावित कर रहे हैं, जैसे उच्चावच, जलवायु, मृदा का उपजाऊपन, जलापूर्ति आदि। आज हम ये देखेंगे कौन से आर्थिक कारक हैं जो जनसंख्या के एक जगह केंद्रित होने या विरल पाए जाने की वजह होते हैं। तो आज की क्लास में हम आर्थिक और सामाजिक कारकों के बारे में बात करेंगे। जनसंख्या के स्थानिक वितरण को प्रभावित करने वाले जो आर्थिक कारण निम्न हैं, जिसमें पहला है आपके खनिज संसाधन। खनिज संसाधनों के बारे में सभी जानते हैं, हमें धरातल से भूगर्भ से ये प्राप्त होते हैं, उनकी काफ़ी वैल्यू होती है और जो उद्योग है वो काफ़ी इन पे ही डिपेंड होते हैं। जो औद्योगिक अर्थव्यवस्था है वो खनिजों पर आधारित होती है। अन्य कारकों के जनसंख्या निवास के प्रतिकूल होते हुए भी यदि किसी स्थान पर खनिज संपदा पाई जाती है तो वहाँ औद्योगिक क्रियाओं के कारण एवं खनन कार्य के कारण सघन जनसंख्या पाई जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि यदि कोई क्षेत्र है वहाँ पे प्राकृतिक दशा अनुकूल नहीं है, उच्चावच है वो अच्छा नहीं है और या जलवायु उत्तम नहीं है, लेकिन यदि वहाँ पे कोई खनिज पाया जा रहा है तो वहाँ पे जनसंख्या केंद्रित हो जाएगी। क्योंकि यदि खनिज पाया जा रहा है तो वहाँ पे खनन कार्य किया जाएगा, खनन कार्य होगा प्लस खनिजों पे आधारित बहुत सारे उद्योग भी होते हैं तो वहाँ पे उद्योग विकसित हो जाएंगे। उद्योग विकसित होंगे तो वहाँ पे एक पूरा पूरी जो है वो मतलब अच्छी तरह उसका डेवलपमेंट हो जाता है। उद्योगों से संबंधित जो दुकानें हैं वो विकसित हो जाती है, लोग रहने लग जाएंगे। लोग रहेंगे तो वहाँ पे स्कूल है उन जो है उसका भी विकास होगा, धीरे धीरे वहाँ पे विकास होने लग जाता है और जो है जनसंख्या वहाँ पे एकत्रित हो जाती है। जैसे ऑस्ट्रेलिया का जो डेजर्ट वाला जो एरिया है वहाँ पे कालगुर्ली और कुलगार्डी जो सोने की खान के क्षेत्र हैं, तो वहाँ पे जलवायु दशा हम बात करें तो मरुस्थलीय है, लेकिन वहाँ पे क्योंकि सोने का खनन हो रहा है तो वहाँ पे जनसंख्या अधिक पाई जाती है। तो खनन प्राप्ति क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना के कारण मनुष्य को रोजगार प्राप्त होता है। रोजगार की जो प्राप्ति है वो मुख्य कारण है जिसके कारण लोग वहाँ पे रहना पसंद करते हैं। परिवहन संबंधी सुविधा मिल जाती है। यदि खनिज पाया जाए तो निश्चित रूप से वहाँ से खनिज को किसी दूसरे स्थान पे जहाँ पे उद्योग लगाए लगाया गया तो आपको ले जाने के लिए परिवहन के साधनों की आवश्यकता होगी, तो परिवहन की सुविधाएं वहाँ पे विकसित हो जाएगी। जैसे हम बात करते हैं यूरोप में कोयला उत्पादक पेटी में स्थित देश जैसे जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटेन तथा ऑस्ट्रेलिया के मरुस्थलीय जो भाग है उसमें है कालगुर्ली और कुलगार्डी, वहाँ पे सोने की खानें पाई जाती है। अरब का जो मरुस्थलीय क्षेत्र है, मरुस्थल का क्षेत्र है, वहाँ पे क्या है पेट्रोल उत्पादक क्षेत्र है, पेट्रोल उत्पादन कर रहा है। भारत का छोटा नागपुर पठार जो एरिया है वो भी जो है वो काफ़ी पिछड़ा हुआ है, लेकिन वहाँ पे भी खनिज पाए जाते हैं। रूस का पूर्वी यूरोपीय महाद्वीप के क्षेत्र में खनिज प्राप्ति के कारण ही अति सघन जनसंख्या पाई जाती है। तो ये ऐसे क्षेत्र है जहाँ पे पिछड़े हुए हैं या फिर प्राकृतिक दृष्टि से यहाँ पे उत्तम दशाएँ नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ खनिज पाए जा रहे हैं तो जनसंख्या अधिक पाई जाती है। तो खनन जो है, खनिज प्राप्ति जो है वो किसी भी क्षेत्र में जनसंख्या के केंद्रित या विकेंद्रित होने को हतोत्साहित या प्रोत्साहित करती है। अगला जो आर्थिक कारक है वो है शक्ति के साधन। अब विभिन्न जो औद्योगिक क्रियाएँ एवं परिवहन के साधनों के संचालन हेतु शक्ति के साधनों की प्राप्ति अति आवश्यक है। जैसे सभी जानते हैं कि शक्ति के जो साधन है वो बहुत ज़रूरी है। हमारी जो अर्थव्यवस्था है उसका आधार जो है वो शक्ति का सा, जो साधन ही है। जैसे औद्योगिक क्रांति है उसका जनक कोयले को माना जाता है जो कि एक प्रमुख शक्ति संसाधन है। कोयले की वजह से ही औद्योगिक क्रांति हुई। तो जो शक्ति के जो साधन है वो जहाँ अधिक पाए जाएँगे तो वो जनसंख्या को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। जैसे नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, स्विट्ज़रलैंड, इन देशों में विद्युत उत्पादन किया जा रहा है और विद्युत उत्पादन का जनसंख्या निर्वहन क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। इसी प्रकार पेट्रोलियम, गैस, जल विद्युत उत्पादक देशों में भी इसी का अन्य कारकों के जनसंख्या निवास के अनुकूल न होते हुए भी सघन जनसंख्या पाई जाती है। हम बात करते हैं अरब देशों की, तो अरब देश है वो लगभग क्या है, डेजर्ट मरुस्थलीय दशाओं वाले देश है ये। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तेल पाया जा रहा है और तेल क्योंकि शक्ति का प्रमुख साधन है, काफ़ी कीमती होता है, तो उसने वहाँ पे जनसंख्या को केंद्रित कर दिया है। तो शक्ति के जो साधन है वो भी जनसंख्या को आकर्षित करते हैं। शक्ति के साधनों के आधार पे जो है वो कई उद्योग जो है वो विकसित हो जाते हैं। उद्योगों के विकास से लोगों को रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा तो लोग वहाँ पे आकर्षित होंगे। तीसरा जो आर्थिक कारक है वो है यातायात। कोई मनुष्य है वो हमेशा से ही गतिशील रहा है। पहले उसकी गतिशीलता जो है वो केवल पैरों से थी, धीरे धीरे उसने बैलगाड़ी सीखी, बैलगाड़ी जो है वो बनाई, धीरे धीरे उसने विकास किया और आज जो उसके विकास का जो चरम है वो हम देखते हैं किस रूप में, एरोप्लेन के रूप में देखते हैं, रॉकेट के रूप में हम देखते हैं। मनुष्य ने काफ़ी विकास कर लिया है यातायात साधनों का। तो परिवहन साधनों की सुविधा मानव का एक प्रमुख कारक है जो कि लोगों को मतलब कि आकर्षित करता है। लोगों, क्योंकि मनुष्य गतिशील मान रहे तो वो गतिशीलता के लिए उसे यातायात के साधनों की आवश्यकता होगी और जहाँ उसे अच्छी सुविधा मिलेगी वो वहाँ पे रहना पसंद करेगा। जैसे आवश्यक वस्तुओं जिनका उत्पादन अन्य क्षेत्रों में उत्पादित वस्तुओं का निर्यात करने, मनुष्य विभिन्न स्थानों पर जाने हेतु परिवहन के साधन प्रमुख कारक होते हैं। अब यदि हम आवश्यक वस्तुएँ हैं उनका एक क्षेत्र में उत्पादित किए जा रहे हैं, अब उनको यदि अन्य क्षेत्रों में लेके जाना है तो आप कैसे लेके जाओगे? निश्चित रूप से परिवहन के साधनों के माध्यम से लेके जाओ, क्योंकि हर जगह एक जो चीज़ उत्पादित है वो पूरे देश में उत्पादित की नहीं जाएगी, तो वो क्या है, यातायात साधनों के माध्यम से जाएगी। इसी प्रकार हम देखते हैं फसलें देखते हैं या कोई ऐसे जो है जो ऋतु के या ऐसे फल होते हैं जो कि एक निश्चित जलवायु विशेष में ही उनको उगाया जा सकता है, तो उनको अन्य क्षेत्रों में यदि आपको पहुंचाना है, क्योंकि वहाँ पे तो उगाए नहीं जा सकते, तो आपको परिवहन के साधनों की आवश्यकता रहेगी। इसी प्रकार यदि कहीं पे जाना है आवागमन के लिए तो परिवहन के साधन आवश्यक हैं ही। तो यही कारण है कि समुद्र तटीय भागों में अधिकतम जनसंख्या पाए जाने का एक कारण परिवहन की सुविधाएं हैं। तो समुद्र तटीय जो क्षेत्र है वहाँ पे जलवायु तो सम होती है, प्लस इसकी एक वजह ये होती है कि वहाँ पे परिवहन की सुविधा मिलती है, व्यापार की सुविधा मिलती है। हम देखते हैं कि जब हमारे देश में अंग्रेज जो आए थे तो उन्होंने भी समुद्र तटीय क्षेत्र है उनको ही ज़्यादा पहले मतलब कि ज़्यादा डेवलप किया था, विकसित किया था, क्योंकि उनको व्यापार करना था। और व्यापार किसके माध्यम से करना था? नौ तटीय परिवहन के माध्यम से। और वो कैसे पॉसिबल था कि समुद्र तटीय क्षेत्रों में यदि वो अपनी बनाते जो है व्यापारिक केंद्र तो वो ज़्यादा अच्छा रहता। इसलिए उन्होंने कौन से क्षेत्रों में जो विकसित किया है जो कि तटीय क्षेत्रों में थे, जैसे राजस्थान है तो राजस्थान में तटीय सीमा नहीं लगती तो उन्होंने राजस्थान में इतना नहीं किया, जबकि महाराष्ट्र की लगती है तो महाराष्ट्र में उन्होंने अधिक निवेश किया। तो इस प्रकार से जनसंख्या जो है वो यातायात के साधनों से भी प्रभावित होती है कि किस प्रकार के हैं। जैसे पहाड़ी क्षेत्र है, यातायात साधन अच्छे नहीं हैं तो वहाँ पे जनसंख्या भी अधिक पाई नहीं जाती। मैदान में यातायात साधनों का अच्छा विकास हो सकता है, कम लागत में हो सकता है, समतल होते हैं मैदानी भाग तो जनसंख्या अधिक पाई जाती है। तो यातायात के जो कारक है वो भी जनसंख्या को प्रभावित करते हैं। अगला जो है वो है आर्थिक उन्नति। जो आर्थिक दृष्टि से संपन्न देशों में जनसंख्या के भरण पोषण हेतु रोजगार, कृषि आदि कारकों की अनुकूलता पाई जाती है, जिसके कारण वहाँ भूखमरी एवं बेरोजगारी की समस्याएं नहीं पाई जाती। अतः ऐसे भागों में जनसंख्या सघन रूप से मिलती है। हम बात करते हैं आर्थिक उन्नति की, वो देश जो कि आर्थिक दृष्टि से सक्षम है, तकनीकी रूप से सक्षम है। तो यदि वो आर्थिक दृष्टि से सक्षम है, पूंजी है, तो वहाँ पे क्या है कि उद्योग भी लगा सकते हैं, तृतीय क्रियाएं जो है वहाँ पे की जा सकती है, कृषि भी जो है वो बहुत उत्तम तरीके से की जा सकती है। तो ऐसी स्थिति में इन सब की अनुकूलता की वजह से लोगों को क्या रोज़गार मिलेगा, रोज़गार मिलेगा तो वहाँ पे लोग आकर्षित होंगे, वहाँ पे रहना पसंद करेंगे। इसलिए ऐसे भागों में जो जनसंख्या है वो क्या मिलेगी, सघन मिलेगी। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, कनाडा, चीन, जापान, अर्जेंटीना, फ्रांस, ब्रिटेन आदि देशों की आर्थिक स्थिति क्या है, उन्नत है, अच्छी है, इसलिए यहाँ पे सघन जनसंख्या मिलती है। जब हम बात करते हैं आर्थिक दृष्टि से कमजोर देश, जो कि मुख्यतः अफ्रीका महाद्वीप के देश है, तो वहाँ पे जनसंख्या क्या है, न्यून है, क्योंकि वो पहले ही जन मतलब अफ्रीका को जो है ना महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, वहाँ पे इतना तकनीकी विकास भी नहीं है, पूंजी भी नहीं है। काफ़ी समय तक ये जो देश है वो गुलामी में भी रहे थे, तो आर्थिक दृष्टि से ये क्या है, कमज़ोर देश है, तो रोज़गार नहीं मिल रहा है, सुविधाएँ नहीं है, तो लोग वहाँ पे नहीं रहना पसंद करेंगे, तो जनसंख्या कैसी पाई जाएगी, न्यून पाई जाएगी। आर्थिक दृष्टि संपन्न देशों में प्राविधिक स्थिति जो है वो उन्नत पाई जाती है, जिसके कारण नए यंत्रों, परिवहन के साधनों, विभिन्न नई मशीनों का निर्माण होता रहता है। अतः इस कारण भी यहाँ जनसंख्या अधिक रहती है। तो जो देश आर्थिक दृष्टि संपन्न है, पूंजी है, तो वो तकनीकी दृष्टि से भी सक्षम होगा, वो पैसे लगा सकता है, कृषि कार्य वो अधिक उन्नत तरीके से करेगा, या फिर वो उनको जो साधन है, नवीन जो यंत्र है उनके माध्यम से करेगा, तो निश्चित रूप से उत्पादन जो है वो अधिक होगा, उसकी लागत कम आएगी। तो ऐसी स्थिति में वहाँ पे लोग रहना पसंद करेंगे कि उनको लाभ भी प्राप्त हो रहा है, कार्य करें तो उससे लाभ भी मिलना चाहिए, तो वहाँ पे लोग आकर्षित होते हैं। तो आर्थिक दृष्टि से जो उन्नत जो क्षेत्र है वहाँ पे जन जनसंख्या इस वजह से क्या होगी, अधिक पाई जाएगी। तो ये हमने देखे थे आर्थिक कारक। आर्थिक कारक वे होते हैं जो कि मुख्यतः आजीविका से, रोजगार से जुड़े होते हैं। और अब हम देखेंगे सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। क्योंकि मनुष्य है वो एक सामाजिक प्राणी है, समाज में रहता है, उसकी संस्कृति है, उसकी बोलचाल, पहनावा सभी से वो प्रभावित होता है। तो हम देखते हैं कि समाज एक प्रमुख संगठन है जिसके बिना मनुष्य नहीं रह सकता। ये हम सभी जानते हैं कि मनुष्य है वो समाज में रह, समाज में ही रहता है, समाज से ही सीखता है, समाज के बगैर नहीं रह सकता। सामाजिक रीति रिवाज, विभिन्न धर्म एवं धार्मिक विश्वास, विभिन्न लोगों का जीवन के प्रति दृष्टिकोण, ये ऐसे कारक है जो जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करते हैं। ये कि जो रीति रिवाज की हम बात करते हैं, रीति रिवाज भी जनसंख्या जो है वो प्रभावित करते हैं। धर्म है, धर्म भी प्रभावित करता है, या धार्मिक विश्वास है लोगों के तो वो प्रभावित करेंगे। तो ये सारे ऐसे कारक है सामाजिक कारण जो जनसंख्या को केंद्रित या विकेंद्रित करते हैं। धार्मिक विश्वास एवं भाग्यवादिता के कारण एशिया के दक्षिण एवं दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित देशों में तेजी से जनसंख्या वृद्धि पाई जाती है। परिवार नियोजन प्रक्रियाओं के प्रति लोग ध्यान नहीं देते। अब धार्मिक विश्वास है लोगों का तो उसकी वजह से वो क्या है, परिवार नियोजन की तरफ ध्यान नहीं देंगे। भाग्यवादिता है कि ठीक है, जो भाग्य में लिखा है वो होना ही है। तो इस वजह से भी क्या है कि एशिया के जो दक्षिण दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित देशों में जनसंख्या वृद्धि तेज पाई जाती है। चीन की हम बात करें तो चीन में पूर्वजों की कब्र को पूजने की प्रथा है, जिसके कारण लोग इनको छोड़कर नहीं जाते, तो लोग वहाँ पे क्या एकत्रित होने लग जाते हैं, उनके परिवार पीढ़ियाँ वहीं पे रहेगी, तब क्या होगा, वहाँ जनसंख्या निरंतर बढ़ती रहेगी। तो ये हमने देखे कि कौन से ऐसे सामाजिक व सांस्कृतिक कारक है जो जनसंख्या के स्थानिक वितरण को प्रभावित करते हैं। आज हमने देखे सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक कि कौन कौन से कारक हैं जो जनसंख्या के स्थानिक वितरण को प्रभावित करते हैं। धन्यवाद।